हेलो बच्चों इस वीडियो में हम पढ़ेंगे चैप्टर ट्रांसिटिव एंड इन्ट्रांसिटिव वर्ब्स जिससे पहले हम कुछ वाम अप एक्सरसाइज करेंगे यहां पर बच्चों कुछ सेंटेंसिस लिखे हुए हैं हमें उन में से वर्ब्स को छाटकर अंडरलाइन करना है जैसे कि आई पेंटीडे पिच्चर इसमें पेंटेड वर्ब है ग्रांड में गोस को अंडरलाइन करेंगे ड़ डोग एट बैग ऑफ ओट्स इसमें एट को वी अर्राइब बाइद ट्रें एड शिक्स इन मौनिंग इसमें अर्राइब को एंड शी बहुत एड़न को विच्चों बैइसे होते हैं जिनका मीनिंग कंप्लीट करने के लिए सेंटेंस में ऑफजिक की जडूरत होती है और कि युदा वर्ब दो तरह की होते हैं ट्रांजिटी वर्ब और इंट्रांजिटीव सबसे पहले हम ट्रांजिटीव अरड 쪽 आ हम ते पख़क्थ के लिए किसी object की जरूरत होती है उसे हम transitive verb कहते हैं जैसे कि children like chocolates इसमें children noun है like verb है और chocolates object है I gave Rohan a pen इसमें gave verb Rohan object और a pen object बच्चों transitive verb में एक से ज़्यादा भी object हो सकते है पहले sentence में chocolate completes the meaning of the verb like अगर हम chocolates नहीं लिखेंगे तो sentence का कुछ भी meaning नहीं होगा इसी तरह से दूसरे sentence में दो object है रोहन और pen एक चीज है और एक व्यक्ति है तो pen जो है वो direct object है और रोहन indirect object है इन डारेट ऑबजेक्ट जोने डारेक्ट से पहले आता है तो बच्चों एक प्रिपोजिशन है दा डारेक्ट ऑबजेक्ट इस pen और इन डारेक्ट ऑबजेक्ट जो है वो रोहन है जो हमने एक्जाम्पल पढ़ें उसमें, अब I gave a pen to Rohan, यहां पर direct object जो है, वो indirect object के बाद आ रहा है, और indirect object becomes the object of a preposition to, दूसरा है intransitive verb, वो verb जिसे sentence का meaning complete करने के लिए object की जोड़त नहीं होती है, उसको intransitive verb बोलते हैं, जैसे कि the baby smiled, smiled verb है, और इसमें किसी object की भी जोड़त नहीं है, तो इस तरह से, इसमें action verb होता है, जो कि doing verb है, और यह अपने आपने ही, इसमें sentence का meaning complete हो जाता है, कुछ और intransitive verb हैं, जैसे look, die, live, laugh, roar, cry, यह कुछ intransitive verbs के example हैं, तो आएए इससे जुड़ी ही कुछ activities करते हैं, सबसे पहले activity में, यहाँ पर कुछ sentences दिये गये हैं, जिसमें हमें verbs को identify करना है, और यह बताना है, कि verb transitive है या intransitive है, तो सबसे पहले sentence, the girls are playing on the ground, तो बच्चों यहाँ पर verb है playing, और यहाँ पर object है, तो इसलिए यह transitive verb हो गया, दूसरा dad made cake for me, यहाँ पर made verb है, और cake for me, यह objects है, तो इसलिए यह भी transitive verb हो गया, इसी तरह से everyone laughed loudly, तो यहाँ पर laughed जो है वो वो वर्भ है, और यह intransitive verb है, स्नेह plays piano, plays verb है, और यह transitive verb है, the cricketer went home, यह भी transitive verb है, we went for movie, यह भी transitive verb है, तो इस तरह से हम इन sentence में transitive और intransitive verb को पच्चान सकते हैं, दूसरी activity में हमें sentence में verbs को underline करना है, और बताना है कि वो verb transitive है, या intransitive है, और transitive verb के objects को भी circle करना है, जैसे, first sentence, we will attend the wedding tomorrow, यहां पर verb है attend, और the wedding यह है object, transitive verb है यह, इसका object है, तो इसको circle करेंगे, the thief ran through the crowded street, यहां पर ran verb है, इसका underline करेंगे, और through the crowded street यह object है, इसको circle करेंगे, the maid opened the door, opened verb है, इसका underline, और यह transitive verb है, और the door इसमें object है, तो इसको circle करेंगे, we are going to the france, इसमें going verb है, और to the france यह object है, तो इसमें, यह transitive verb है, इसमें to the france को circle करेंगे, इसके बाद next activity में भी बच्चों कुछ sentences दिये गए हैं, जिसमें हमें direct object को circle करना है, और indirect object को underline करना है, जैसे कि, I gave her a birthday gift, तो यहाँ पर यह transitive verb है, इसमें दो objects है, her और birthday gift, तो birthday gift direct object है, और her indirect object है, इसी तरह से, Edward made him the leader of the class, इसमें दो object है, him और leader of the class, तो the leader of the class यह direct object है, और him indirect object है, The school awarded me the best credit award, इसमें भी the best credit award यह direct object और me indirect object, इसी तरह से बच्चों, आप बागी के sentence में direct और indirect object पहचान सकते हैं, Thank you!